नमस्कार जैश्री कृष्णा मैं राकेश शिवानियाश्टो चैनल में आपका बहुत-बहुत स्वागत करता हूं और जैसा कि आपको मालूम है कि हमने ज्योतिस ग्यान के नाम से एक सिरीज चलाई है जिसमें बहुत ही बेसिक से लेके एडवांस एस्टलोय तक हम लोग पढ spec. क्या होता है बोटने कि डब़ ट्रांजिट को गोठे है इसके लिए बड़ी इंकोर्टरणिट चीथ है डबल ट्रांजिट से कि यह एम एक आपि लग जाए तो भाव एकटि बोजाता है जिस्वहाव पर लग जाए वह पर लग चाहे दशा हो या ना हो इसमें एक खास बात यहीं है कि जिस भाव को गुरू और शनी एक्टिव कर दें वह भाव दिना दशा के भी एक्टिव हो जाता है और उस भाव के फल आपको मिलने शुरू हो जाते हैं आप सोचते हो के फल तो भाव तो हमारा यह बहुत है कि किसी भाव को प्रभाविक कर लें चाहिए हमें आपको पहले भी बता चुका हूं कि रिजट मिलना बहुत बात है कि कोई भी ग्रहे रिजट कहां कहां के देता है यह सबसे important बात है यह आप अपनी अगर आप इस बात को समझ गए तो समझ यह production करने का 60% तरीका आपको आगए हम लोग अक्सर यही समझते हैं कि जिस ग्रहे की दशा है जिन भावों का स्वामी है उनके फल वो दे रहा है या जिहां वो बैठा है वहां के फल वो दे रहा है मानलो कुंडली में गुरू की दशा है तो फल कहां कहां के मिलेंगे यह जिहां रखने वाली बात है फल मिलेंगे गुरू जिस भाव में बैठा है वहां के फल मिलेंगे गुरू जिस भाव को देख रहा है, तीनों भाव को देख रहा होगा, तीन भाव को, अपनी तीन द्रस्ती से, उन तीनों भाव के फल मिलेंगे, गुरू जिस भाव का कारक है, उनके फल मिलेंगे, काल पूरुशी कुंडली में गुरू नवे बारवे बार का कारक होता है, त तुम्हा के फल मिलेंगे। गुरू जिन जिन भावों का कारख है। कारख की क्या position होती है कि कारख बिना तशा के result देता है। गुरू खुंडले में दूस्रे भाव का कारग भी होता है। तो इन भावों के result भी आपको मिल सकते हैं सासाथ में। चाहे दशा हो या ना हो दूसरे पांचवे नवे ग्यादवे भाग के रिजल्ट भी आप तो अराम से मिल सकते हैं गुरू की दशा में गुरू आपको लाब दे सकता है गुरू आपको धन दे सकता है गुरू आपको संतान दे सकता है क्योंकि गुरू जब भलई आके साथवे भाव को एक्टिव कर रहा हो या पांचवे भाव को एक्टिव कर रहा हो या ना कर रहा हो तो यह जहां नखने वाली बात हो इसी प्रकार से गुरू और शनी का डबल गोचर अगर गुरू और शनी मिलके किसी भाव को प्रफावित क रहें तो वह depends हुजाता है छिए क्या मतलब इसका मतलब सीधा यह है कि मालों झीभम है उसको गुरू देख ले कि कि सिबाहतों पॉंचोते बाफ소 माल्या चौता भाव में देख लेता है और उस भाब मैं दबल के से काम करता है वो मैं आपको बताने की कोशिष करता हूं आगे यह कुंडी है कि इसमें इसमीं और गुरु दस वी राशी में हैं दस राशी में हम लोगों ने माल लिया है हाला कि आज की डेट में जब ये विडियो रिकॉर्ड हो रही है ये दस नमबर राशी में नहीं है शनी ग्यार नमबर राशी में है और गुरू एक नमबर राशी में है लेकिं मैंने आपको example के लिए बिताया है काली तकि example सहंभना आजाए कि शनी और गुरु माल लिजले दसन्ज़ी ढ़र्वारत कर रहे हैं और किस भाव के स्वामी को प्रभवावित कर रहे हैं तो अब यह देखे शनी की सवाम kommtक रहे हैं सात्वी द्रस्टी से तीसरे भाव को प्रभावित करता है, तस्वी द्रस्टी से छटे भाव को प्रभावित करता है, और किसको प्रभावित करता है, शनी यहां बैठके किसको देखेगा, चंद्रमा को देखेगा, चंद्रमा कौन है, धर्ड भाव का स्वामी है, उसको प्र तीसी दरस्टी यहां जाएगी तो चंदरमा को देखेगा, वो हमने ले लिया, हड़ एल को देखेगा, साथी दरस्टी से किसी को नहीं देख रहा है, साथ, आठ, नो, दस दरस्टी से केतु को देख रहा है, उससे कुछ नहीं है, सनियू यहां बैठा है सूर्य के साथ, सूर भी इसके अंदर ले सकते हैं अब ट्रांजिट का गुरु देखे कहां कहां देखता है ट्रांजिट में गुरु मालिया यहां पर है दस नंबर राशी में यह कुंडली जो है आपके जन्म कुंडली है और ट्रांजिट में हम लोग मानने हैं कि गुरु आपका दस नंबर गुरू किस भाब को और देखता है एक दो तीन चार पांच लगन को देखता है तो बनेश को प्रभावित करता है गुरू और किस भाब को देखता है सात्य द्रस्ति से तीसरे भाब को देखता है तो तीसरे भाब का भी हम लोगों ने ले लिया गुरू और कहां देखता है, नौवी दरस्ती से पांचवे भाव को देखता है, तो पांचवे भाव भी हम ने ले लिया और गुरू कहां देखता है, गुरू सूर्य के साथ बैठा हुआ है इधर तो सूर्य क्या है? सूर्य चौथे भाब का स्वामी है, पूर्थ लौड है, तो सूर्य को भी प्रभावित कर रहा है तो कहने का मतलब यह है कि इस ट्रांजित में शनी ने नवा भाब को प्रभावित किया, ग्यारवें भाब को प्रभावित किया, तीसरे भाब को प्रभावित किया, छटे भाब को प्रभावित किया, तीसरे लौड को किया, और चौथे लौड को किया, ट्रांजित के गुरु यह हमको देखना होगा कौन सा भाव हमारा एक्टिव होगा तो आप यह देखिए शनी अगर तीसरे भाव के स्वामी को प्रभाविक कर रहा है तो गुरू उस भाव के भाव को प्रभाविक कर रहा है गुरू तीसरे भाव को देख रहा है और शनी तीसरे भाव के स्वामी को प्रवाविः क्रपैंड को देख रहा है दूसरा भाव ख्र्रा इसका मद्दर टीषरा भाव भी हो गया चैंप कि extremely आपका तीसरे भाव सब्सक्योश्थ आप मिलने सुरू हो जाएंगे अगर simplest अदुसक्तुकी में धसको नमबर यहाई है्द तो आप यहीदकिए रESol शनी को आप बैठाईए गोचर में जहां है माँ बैठाईए देखिए कौन-कौन से भाब को प्रभावित करता है और कौन-कौन से ग्रह को प्रभावित करता है वो ग्रह किनी भावों के स्वामी होंगे फिर ये देखिए कि ट्रांजिट का जुपिटर किस भाव को को देखे दूसरा भावेश को देखे तो वह एक्टिव होया आता है जिससे हमारी प्रॉब्लम सारी सौल गोई आती है और हम कह सकते हैं कि कुंड़ी देखे कि आपको तीसरे भाव के रिजल नी मिलेंगे आपको पराक्रम के रिजल मिल सकते हैं आपका जौब चेंज हो सकता ह आप खेल पूर में हिस्सा ले सकते हैं कि तीसरा भाव इन सब चीजों का है तो वह चीज भी आपके साथ साथ आएगी और दशाख के पल तो हम देखी रहे थे कहां कहां के पल मिलते हैं साथ में यह वाले फल मिलते हैं जहां पर गुरू अर्शनी भाव को एक्टिव करते ह आशा करता हूं यह डबल ट्रांजित आपको समझ माया होगा आपको समय माया तो कांड़ी लेक कीजीगा सब्सक्राइब कीजीगा शेर कीजीगा और इसके लावा हम लोग प्लास करने जा रहे हैं जो तिसकी जो लोग इंटरेस्टेट हैं वो जोइन करते हैं धन्यवाद जाशी करस्ट